Hello students, welcome to online class. My name is Vipin Gupta. I am your mathematics mentor. हम लोगों ने नया टॉपिक स्टार्ट किया था REFLECTION। REFLECTION का बेसिक कॉन्सेप्ट हम लोगों ने समझ लिया है। किसी भी पॉइंट का REFLECTION करना है with respect to X axis और with respect to Y axis और विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन। हमने ये तीन पॉइंट अच्छे से समझ लिए थे। आज फिर से एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं इन्हीं तीनों पॉइंट्स पर, ठीक है। आज का लेक्चर बेसिकली आपका ग्राफ बेस्ड है, मतलब कोई न्यूमेरिकल होगा उसमें ग्राफ से रिलेटेड न्यूमेरिकल मिल सकता है। जैसे मैं आपको एक न्यूमेरिकल दिखाता हूँ, बोर्ड का न्यूमेरिकल है, बुक है बेटे ये कंसाइज मैथमेटिक्स सलीना की है 2021, और ये देख रहे हैं न्यूमेरिकल नंबर 15, ये बी एक्सरसाइज है 12B। न्यूमेरिकल नंबर 15 देखो, using the graph paper plot the points A six comma four and B zero comma four, reflect A and B in the origin to get the images A dash and B dash. Write the coordinates of A dash and B dash. State the geometrical name for the figure A B, A dash, B dash. Find its perimeter. 2013 इस टाइप का न्यूमेरिकल है। तो आपने देखा कि कॉन्सेप्ट तो पूरे वही हैं कि ओरिजिन से REFLECTION होता है तो पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या हो जाता है, कोऑर्डिनेट बता देने, फिर उन सबको मीट कर दो स्केल से, पेंसिल से, है ना, तो आपको जो मिलेगा रिजल्टेंट उससे पेरीमीटर भी फाइंड कर लेंगे। तो ये ग्राफ पेपर पे सारी चीज़ें बनानी है। तो अभी तक हम लोग नॉर्मल वे में कर रहे थे, अब हम लोग ग्राफ पेपर में करेंगे। सॉरी, तो ग्राफ पेपर में चीज़ें कैसे सॉल्व करती हैं ये सब देख लेते हैं। तो आपके पास तो ये ग्राफ पेपर है, मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। This is X axis and this is Y axis. और ग्राफ के अंदर भी बहुत सारे छोटे-छोटे ब्लॉक्स हैं, कई सारे ब्लॉक्स हैं ग्राफ में, ठीक है। ये मैंने मान लिया कि बड़े-बड़े जो ब्लॉक्स हैं 10-10 वाले, ये मैंने थोड़ा एट रैंडम बनाने की कोशिश कर रहा हूँ तो ठीक है। इस टाइप का ग्राफ है, ऐसे आपको ग्राफ मिलते हैं। और पहला पॉइंट आपको लिखा है, लिखा है सिक्स कॉमा फोर। तो आप ऐसा कर सकते हो कि ये दो, एक यहाँ से लेके यहाँ तक जो बड़ी लाइन है, सॉलिड लाइन है, इसको दो कंसिडर कर लो, दो चार छः, मतलब दो यूनिट को जो आपने सिक्स कॉमा फोर लिखा है ना, तो यहाँ पर दो यूनिट को, आ, एक मिनट रुक जाओ, कैसे लिखते हैं लोग, आ, एक just a minute, just a minute मैं बता रहा हूँ बेटे, मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ देख रहा हूँ ताकि कोई मिस्टेक ना हो जाए। ग्राफ पेपर पे लिखा था, ये देखो मिल गया। क्या लिखा है, take two divisions equal to one unit on both axis. क्या लिखा है, दो डिवीजन को एक यूनिट कंसिडर किया है। दो डिवीजन का मतलब एक यूनिट कंसिडर करने का क्या मीनिंग हुआ, ये लिखा फाइव कॉमा वन, यहाँ है वाई एक्सिस, तो यहाँ से यहाँ तक फाइव है। अब जरा देखें one two three four five, सीधा सीधा मिल गया। तो क्या हो रहा है, ये न्यूमेरिकल नंबर सिक्स है, यहाँ पे बात हो रही है, ये न्यूमेरिकल नंबर सिक्स के लिए, सॉरी वो तो फाइव के लिए बात हो रही है, तो फाइव के लिए यहाँ बात होगी। यहाँ पर देखो लिखा हुआ है इन्होंने, देखो क्या लिखा है, take two centimetre equals two unit, दो सेंटीमीटर को दो यूनिट कंसिडर करना है, ठीक है। लेकिन इस वाले डायग्राम के लिए अगर हम लोग बात करें, इस वाले डायग्राम के लिए बात करते हैं तो यहाँ पर टू डिवीज़न को वन यूनिट कंसिडर किया। ये वाला पॉइंट है थ्री, ये है पॉइंट जीरो, तो दो यूनिट का मतलब क्या हो गया, टू डिवीज़न का मतलब क्या हो गया, यहाँ से लेके यहाँ तक दो डिवीज़न हो गए, उसको एक यूनिट कंसिडर किया, दो यूनिट तीन यूनिट, हम तीन यूनिट पर पहुँच गए। टू डिवीज़न, या देख रहे हो यहाँ से छोटे छोटे ये जो है, ये, ये यहाँ से लेके यहाँ तक एक यूनिट है, फिर दो यूनिट हो गया। तो इस टाइप से आपने देखना है, ठीक है। थोड़ा ग्राफिकल है, अब ये चीज़ें ग्राफ से ज़्यादा समझ में आती है। ग्राफ अगर होता सामने तो मैं और अच्छे से एक्सप्लेन कर पाता। अभी हो सकता है कि कुछ बच्चे कंफ्यूज हो गए होंगे, बट प्लीज़ थोड़ा सा एग्जाम्पल्स को देख लोगे ना आप लोग तो अच्छे से समझ में आ जाएगा बेटे, ठीक है। तो ए पॉइंट है सिक्स कॉमा फोर, तो सिक्स कंसिडर करना था, तो यहाँ पर दो डिवीज़न थे, एक डिवीज़न ये एक डिवीज़न ये, तो दो डिवीज़न को एक यूनिट मान लिया, दो यूनिट मान लिया, तो दो चार छः यूनिट हो गया, फिर दो और दो चार यहाँ पर आ गए, मतलब एक में मैंने दो माना तो दो चार छः दो चार आ गया। तो ये वाला पॉइंट है सिक्स कॉमा फोर, इसी को तो मैंने ए बोला है। अब बी है जीरो फोर, तो जीरो और फोर कहाँ होगा, टू और फोर, ये बी है आपका, इसका नाम है जीरो फोर। फिर उसने क्या बोला है, ए बी रिफ्लेक्ट ओरिजिन, तो ओरिजिन से अगर रिफ्लेक्ट करेंगे तो दोनों में माइनस लगा देते थे, तो जीरो और माइनस फोर यहाँ पॉइंट आ जाएगा, तो ये हो जाएगा B dash zero comma minus four. अब ए के लिए बात करेंगे तो माइनस सिक्स, तो वहाँ दो चार छः माइनस छः और चार, ये वाला पॉइंट आपका होगा ए डैश का, इसमें आएगा minus six comma minus four, ये वाला पॉइंट होगा। तो अब वो कहता है कि सभी को मिला दो, उसने बोला था ए बी, ए से बी गए, ओके। फिर उसने क्या बोला था, बी से ए डैश जाना था, बी से ए डैश आ गए, ओके। फिर उसने बोला था ए डैश बी डैश, फिर बी डैश ए। तो अब ये देखो ये लाइन इसके पैरेलल है और ये लाइन इसके पैरेलल है, तो ऐसा नहीं लग रहा कि बिल्कुल पैरेललोग्राम बन गया है। तो ये जो है डायग्राम आपका पैरेललोग्राम है, पॉइंट समझ में आ गया, ये है बिल्कुल लॉजिक इसमें। तो ये पैरेललोग्राम का डायग्राम है, उसने पूछा तो क्या मिलेगा, पैरेललोग्राम मिलेगा। फाइंड पेरीमीटर, तो यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस है फोर, ये भी फोर है। इन दोनों से डिस्टेंस आप फाइंड कर लोगे, दो पॉइंट हैं तो दो पॉइंट की डिस्टेंस फॉर्मूला आपने नाइन्थ क्लास में सीखा है, और नहीं तो आप टेंथ क्लास में भी सीख लोगे। हालांकि बोर्ड में न्यूमेरिकल आया है ना, तो तब तक आप सीख लोगे। इसके बाद वाला टॉपिक हम यही पढ़ेंगे आज, ठीक है। तो इसी टाइप के न्यूमेरिकल्स आने वाले हैं। तो अब इसमें एक और बात लिखी है, न्यूमेरिकल नंबर 16 जब आप करोगे उसमें लिखा है now symmetric is not in course, मतलब ये जो थर्ड पॉइंट पूछा गया है ये अब आपके सिलेबस में नहीं रहा, सिमेट्रिसिटी आपके सिलेबस से हटा दी गई है। तो क्या क्वेश्चन क्या था, यूज़ ग्राफ पेपर। देखो सारे क्वेश्चन में ग्राफ पेपर यूज़ करना है। For this question take 2 centimetre equal to 1 unit along both axis, x axis and y axis, plot point O A B C, सबके नेम लिखे हैं, reflect points A B on the Y axis and name क्या मिलेगा, ए डैश बी डैश मिलेगा respectively. Write down their coordinates, इनके कोऑर्डिनेट लिखेंगे। नेम द फिगर, अब जो रिजल्टेंट होगा उसमें O, O A B C B dash A dash सभी को मीट कर दोगे, जो डायग्राम बनेगा उसका डायग्राम का नेम बताना है। तो न्यूमेरिकल बहुत ही आसान है, बस खाली आपको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि एक्चुअल में कंडीशंस क्या है। एक दो एग्जांपल्स जब घर में करोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। और अगर देखना चाहते हो तो एग्जाम्पल्स एक दो देख लेते हैं, बिल्कुल सब वही है। हाँ, इसमें नया कॉन्सेप्ट एक और है, वो कॉन्सेप्ट और बता देता हूँ, जस्ट अ मिनट। इसमें कॉन्सेप्ट क्या है कि कभी भी ऐसा आ सकता है कि कोई पॉइंट का REFLECTION देखना हो, आ, एक्स एक्सिस से नहीं, वाई एक्सिस से नहीं, लेकिन एक्स के पैरेलल लाइन में कुछ हो। अगर मैं कह दूं ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, यहाँ पर एक लाइन है, तो इस लाइन का जो, अ, इक्वेशन है वो y is equal to 2 हो सकती है। एक्स एक्सिस के जो पैरेलल लाइन है हमेशा वाई लाइन होती है, क्योंकि ये जो लाइन है automatic y is equal to 0 है, ये 2 से कट होके निकल रही है तो y is equal to 2 है। और एक पॉइंट मैंने कंसिडर कर लिया यहाँ पर, आ, टू कॉमा फोर, ये मैंने जानबूझकर टू कॉमा फोर एक पॉइंट कंसिडर किया। तो अगर मेरा mirror y is equal to 2 act करेगा तो इसकी इमेज कहाँ बनेगी, ये देखने वाली बात होगी। तो इस बात को थोड़ा समझते हैं। मिरर से इस पॉइंट की डिस्टेंस कितनी, सबसे पहले तो ये दिमाग लगाया जाए कि मिरर से इसकी डिस्टेंस कितनी है। इसका कोऑर्डिनेट है टू कॉमा फोर, टू तो एक्स बताता है, एक्स को भूल जाओ, पहले फोर की बात कर लेते हैं। तो ऑर्डिनेट आपके पास 4 है, जो इसका सेकंड वाला पार्ट है, वाई वाला पार्ट है, वो 4 है, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक 4 है, और यहाँ से एक ये लाइन है 2 पर, तो मतलब बीच में तो गैप 2 का ही है, तो मतलब ये लेंथ है जो 2 की लेंथ है। तो ऑब्जेक्ट अगर मिरर से 2 यूनिट की दूरी पर है तो इमेज भी 2 यूनिट की दूर बनेगा, तो 2 यूनिट इसी को ऊपर आ जाएगा वो पॉइंट, और ये एक्स वाला जो एब्सिस है वो तो चेंज होगा ही नहीं, तो इसका रिजल्टेंट जो आएगा कोऑर्डिनेट वो कहाँ आएगा, वो आएगा टू कॉमा जीरो पर आएगा। ये इतना समझना था। आओ एक और एग्जांपल लेते हैं।
ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। यहाँ पर मैंने एक लाइन प्लॉट कर दी और इसको बोल दिया x is equal to minus three, ये मेरी लाइन है। और मैंने पॉइंट लिख दिया one comma one. One comma one का मिरर इमेज देखना है with respect to this line x is equal to minus three. तो अब ये देखना है कि यहाँ से इसकी डिस्टेंस कितनी है। तो वाई एक्सिस से इसकी डिस्टेंस तो थ्री पर है, क्योंकि माइनस थ्री ये इंडिकेट करता है कि लेफ्ट साइड है तो थ्री यूनिट है। और यहाँ से ये पॉइंट वन यूनिट पर टोटल डिस्टेंस कितनी होगी, फोर यूनिट। तो अगर मिरर से ऑब्जेक्ट फोर है तो वो इमेज भी फोर यूनिट दूर बनाएगा, तो वो फोर यूनिट दूर बनाएगा तो हम फोर और इधर आ जाएंगे। और वाई वाला तो चेंज होगा नहीं, वो तो हाइट है, तो वाई वाला तो वही रहेगा वन, लेकिन एक्स वाले में चेंजिंग हो जाएगा एब्सिसा वाले में। तो यहाँ से यहाँ तक की जो यूनिट की डिस्टेंस थी वो थी थ्री, और ये वाली जो गैप है मिरर से वो फोर यूनिट की गैप बन गई है, क्योंकि टोटल ये फोर थी तो ये भी फोर का गैप बन चुका है। तो वाई एक्सिस से टोटल डिस्टेंस है सेवन, तो लेफ्ट साइड है तो माइनस सेवन है, तो कोऑर्डिनेट मिलेगा minus seven comma one. I hope आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा I Q level use होगा, फिजिक्स यूज़ होगी कि जो ऑब्जेक्ट है मिरर से कितना दूर है, फिर वहाँ से उसकी डिस्टेंस हम लोग देख पाते हैं। क्या पॉइंट समझ में आया? वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, फिर से एक बार देख लेते हैं, और कोई एग्जाम्पल मिल जाए, न्यूमेरिकल मिल जाए तो मेरे लिए बहुत अच्छा होगा। Let me check. Okay, अब जैसे सामने एग्जाम्पल आ गया है, एग्जाम्पल देखो क्या है, find the reflection of the point P minus one comma three in the line x is equal to two. मैं आंसर नहीं देखूंगा, पी है माइनस माइनस वन थ्री, ये यहीं पर हो जाएगा solve. X axis Y axis, minus one comma three P है तो माइनस वन यहाँ होगा, थ्री कहाँ होगा ऊपर, वन टू थ्री। ये वाला पॉइंट आपका पी का है, minus one comma three coordinate है। अब x is equal to two की लाइन कहाँ होती है, यहाँ लाइन है x is equal to two की, ये लाइन है आपकी x is equal to two की। तो अब ये देखने वाली बात है कि ये जो पॉइंट है लाइन से कितनी डिस्टेंस पर है, ये देखने वाली बात है। तो y axis से ये पॉइंट वन डिस्टेंस पर था और y axis से ये लाइन टू पर थी, तो टोटल गैप कितने का होगा, तीन का गैप हो गया। तो तीन के गैप पर मैं मिरर के अंदर पहुंच जाऊंगा, क्योंकि ये मिरर है अगर, तो मिरर में ये डिस्टेंस अंदर आ जाएगी। तो अगर मैं मिरर से तीन यूनिट डिस्टेंस जाऊंगा दूर, तो वाई एक्सिस से टोटल डिस्टेंस कितना हो गया, क्योंकि वाई और इसके बीच में गैप तो दो का था, दो और तीन ऐड होने के बाद पाँच आ जाएगा, इसका मतलब ये गैप हुआ पाँच का। हाइट में कोई चेंजिंग नहीं हुई क्योंकि वो वाई वाला पार्ट है, तो वाई वाला पार्ट तो थ्री रहेगा, तो फाइव कॉमा थ्री आपका आंसर आएगा। और मैं बता देता हूँ, ये डायग्राम देखो, ये फाइव कॉमा थ्री ही लिखा, ये देखो फाइव कॉमा थ्री।
ठीक है। और ये उसने डिटेल से लिखा है जो मैं उतनी देर से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो डायरेक्ट उन्होंने आंसर लिख दिया, नहीं लिख दिया? तो अब आपको समझ में आ रहा होगा। देखो y plus three equal to zero ये लाइन है, तो एक्चुअल में y is equal to minus three की लाइन ड्रॉ कर लोगे इस साइड, और पॉइंट है टू कोमा वन, तो टू कोमा वन हो जाएगा। तो यहाँ से यहाँ तक जो गैप है वो माइनस थ्री ये और वन ये, तो टोटल फोर का गैप है, फोर और डाउन साइड आ जाओगे तो तीन और चार सात, सात पर आ गए, तो two comma minus seven point आ गया। तो कितना ईजी है ना। तो यही सब चीज़ें अब आपने सीखनी है, ठीक है। तो आज की क्लास में हमने क्या सीखा, किसी भी लाइन, लाइन क्या होगी, एक्स एक्सिस के पैरेलल हो या वाई एक्सिस के पैरेलल हो, ये याद रखना कि कोई भी ऑब्लिक लाइन नहीं लेनी हमने, क्योंकि हमारे सिलेबस में वो पार्ट नहीं, हालांकि वो सब होता है, लेकिन अभी हमने 10th class level तक सिर्फ सिंपल सी लाइन लिखनी है। X is equal to two line हो गई, x is equal to minus हो गया, y is equal to plus हो गया, y is equal to minus में कुछ हो गया, बस ये चार लाइनें देखनी है बस, ठीक है। और आज आपने क्या देखना है, घर पर ग्राफ पेपर का यूज़ करते हैं तो कोई हम यूनिट जब लेते हैं, जैसे two centimetre equal to two unit, तो एग्जाम्पल में एक बार देखो कि कैसे डायग्राम बनाया है, उस हिसाब से आपको भी बहुत जल्दी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट था। तो I hope REFLECTION आपको समझ में आ चुका होगा और REFLECTION आपका ख़त्म हो गया है। तो REFLECTION ख़त्म होने के बाद एक दो न्यूमेरिकल REFLECTION के ही हो जाए क्या, REFLECTION के एक दो न्यूमेरिकल और कर लेते हैं, फिर आज की वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। REFLECTION के एक दो न्यूमेरिकल और लिख लेते हैं कोई। अब जैसे ये न्यूमेरिकल है, न्यूमेरिकल नंबर सेवन, क्या लिखा है, यूज द ग्राफ पेपर। देखा ग्राफ पेपर यूज होगा, आपने भी जब इस लेक्चर को देखना है बेटे तो घर से बोलो कि मुझे ग्राफ पेपर चाहिए, ग्राफ पेपर पे प्रैक्टिस करोगे तो बहुत फ़ायदा होगा। हाँ, अगर ग्राफ पेपर घर में नहीं है तो जिद मत करना, कोविड नाइन्टीन का टाइम है, घर में अवेलेबल है तो ठीक है, नहीं है तो इसको होल्ड कर देना, हम क्लास में सीख लेंगे जब बाद में मिलेंगे, ठीक है। The points A B C, तीन पॉइंट्स हैं, are the vertices of a triangle A B C. A B C triangle के वर्टेक्स हैं ये। Write down the coordinates of A dash, B dash, C dash if A dash, B dash, C dash of is the image of the triangle with the respect origin. तो ए बी सी डायग्राम में आपने नोट कर लिया, क्योंकि आपके पास ग्राफ पेपर है तो बहुत बढ़िया से नीट एंड क्लीन डायग्राम बन गया। ओरिजिन के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो ए डैश बी डैश मिल जाएगा, तो ए डैश कितना होगा, minus two comma minus three, देखो ए डैश बना दिया। बी डैश कितना होगा, minus four comma minus five, देखो बी डैश बना दिया। सी डैश कितना होगा, minus seven comma minus two, देखो सी डैश बना दिया। फिर उनके बाद क्या अगली कंडीशन है, write down the coordinates of A double dash B double dash C double dash if A dash A double dash B double dash C double dash is the image of the triangle reflected in the Y X X axis, sorry. अब इसके एक्स एक्सिस के साथ देखना है, Just a minute, write down the coordinate of double dash, हाँ, ऑफ द इमेज ट्राइंगल। देखो ऑफ ट्राइंगल एबीसी, ये जो डबल वाले पार्ट है वो किसके रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, एबीसी के हो रहे हैं। तो एबीसी से एक्स एक्सिस पर आप जाएंगे तो एबीसी के एक्स एक्सिस में देखेंगे तो ए का कोऑर्डिनेट है टू कॉमा थ्री, तो रिजल्ट क्या मिलेगा two comma minus three. B coordinate है फोर कॉमा फाइव और एक्स एक्सिस में मिरर, मिरर इमेज बनाएंगे तो क्या बनेगा फोर कॉमा माइनस फाइव, क्योंकि माइनस फाइव ये इंडिकेट करता है तो डाउन साइड चले गए, फोर में तो कोई चेंजिंग नहीं है। सेवन कॉमा टू तो रिजल्ट क्या होगा सेवन कॉमा माइनस टू, सही है। ये डबल डैश क्या इंडिकेट कर रही है कि एक्स एक्सिस के मिरर इमेज बनानी है एबीसी की, और A dash B dash C dash वाला ट्राइंगल क्या इंडिकेट करता है, एबीसी ट्राइंगल से मिरर इमेज बनानी विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन। तो ये दो पॉइंट्स हैं, हो गया यहाँ तक। फिर क्या, mention the special name of the quadrilateral B C C double dash B double dash. Okay, देखो बी और सी सामने आपने इंडिकेट किया और B double dash C double dash दोनों को मिलाया तो ये लाइन तो आपस में पैरेलल है, तो ये तो पैरेलल है, ये लाइन इसके लाइन के बराबर है कि नहीं हम तो कह नहीं सकते, तो छोड़ो इसका, हम लोग क्या नाम लेंगे ट्रेपीजियम ले लेंगे। देखो लिखा भी उन्होंने, दिस इज ट्रेपीजियम लिखा है, ये क्वाड्रिलेटरल है, इसका नाम ट्रेपीजियम है क्योंकि ये साइड इसके पैरेलल ही हंड्रेड परसेंट श्योर है। और भी कुछ पूछा है, एरिया पूछा है ट्रेपीजियम क्या, तो ट्रेपीजियम का एरिया क्या होता है, sum of parallel sides divide by two. तो बी, बी और बी डबल डैश उनके बीच के डिस्टेंस निकाल लेंगे, यहाँ से फाइव है, ये माइनस फाइव है, डिस्टेंस कितनी हो गई टेन, यहाँ से टू है, यहाँ से माइनस टू, डिस्टेंस कितनी हो गई फोर। तो sum of parallel sides ten plus four divide by two, तो ten plus four divide by two multiplied by बीच की हाइट। तो हाइट की बात करेंगे तो ये वाला फोर नज़र आ रहा है और यहाँ पर आप देखेंगे कोऑर्डिनेट ये सेवन है और ये फोर है, तो बीच में गैप कितने का, तीन का गैप है, तो तीन हाइट हो गई, तो ट्वेंटी वन स्क्वायर यूनिट आपके पास आंसर आ गया। तो इस टाइप के न्यूमेरिकल्स आपको मिल सकते हैं बोर्ड में। ये न्यूमेरिकल मेरी तरफ से मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल बन चुका है, वेरी इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल। अगर यही न्यूमेरिकल आपने समझ लिया तो समझ लो REFLECTION आपको पूरा अच्छे से समझ में आ चुका है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यही बस आपके लिए, और यहाँ पर इसमें नया न्यूमेरिकल स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो थैंक यू। फिर यहीं पर आज लेक्चर एंड करते हैं, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Okay, thank you, bye bye.